हेलो बच्चो सो वेलकम टू निव सेशन ओके यह जेई का निव सेशन है यहां पे हम लोग और पांच कुर्शन करेंगे बहुत ही अच्छे-च्छे कुर्शन करेंगे लेकिन एक आपके लिए मैंने यहां पे CET 2012 का कुर्शन भी लाया है तो प्लिस उसको भी देख लेना और पहले वही करेंगे तो आप देखो बच्चो मैं यहां पे question display करता हूँ बहुत ही simple question है आपको dissolve कर सकते हो मैं read करता हूँ question क्या है the CH bond distance is the longest in क्या बोला है CH bond distance long किस के अंदर होगा carbon to hydrogen bond distance किस के अंदर longest होगा यह हम लोग को बताना है यहां पे आपके पास चार option है हैं तो कोन बरेगा करोड़ पति में आपके लिए करोड़ के लिए सवाल है ये सीटी 2012 का जिसके अंदर पहला option है सीटू एच्टू दूसरा option है सीटू हच्पोर तीसरा option है सीटू है और चौत्रा option है आपके पास यहां पे कोई lifeline नहीं है किसी से आप पूछ नहीं सकते में से पूछ सकते हो लाश में option लेकिन आप अपना एक करोड़ खोदोगे फटवाट बताओ इसका अंसर क्या होगा दस सेकेंड का टाइम है दस सेकेंड में आपको बताना है वीडियो पॉस करो या फिर कुछ भी करो लेकिन दस सेकेंड में find out करो बिकोज यही के exam में आपके प्रस टाइम नहीं रहेगा और तस सेकेंड का टाइम समप्त होता है और हम लोग solve करेंगी यह question देखो बच्चो अगर bond distance की बात कर रहा हूं मैं तो एक point अगर आप देख लोगे उसके पाद आपको किसी का पूछने की ज़रोत नहीं पड़ेगी सबसे long bond distance होता है carbon to carbon bond मतलब single bonded carbon atom देखा तो bond distance long होगा फिर आता है उससे छोटा carbon to carbon double bond मतलब यह दिखा तो यह छोटा रहेगा as compared to हम लोग का single bond third आता है हम लोग का carbon carbon triple bond मतलब यह दिखा तो इसका bond distance और भी छोटा रहेगा तो अब option देखोगे तो पहले आले option में हम लोग का triple bond होता है c2 h2 अगर बना और ड्रॉ करो c2 h2 अगर ड्रॉ करो तो c2 और यहां पर triple bond लगा दिया है के h और यह होगे c2 h2 मतलब triple bond जन्रेट हो दूसरा वाला देखोगे तो वहां पर double bond generate होगा c2 double bond c2 third वाला अगर आप लोग ने लिखके लेगी होगे तो अच्छा रहेगा third वाला देखोगे तो single bond बना लाए that is c3 single bond c3 मतलब c2 h6 और हम लोग का अगर fourth वाला देखोगे तो वहां पर हम लोग का पहले ड्रॉख करो c cb r b r h h double bond तो यहां पर चार option में एक में triple bond बन रहा है एक में double bond बन रहा है एक में single bond और एक और में double bond बन रहा है तो इसके लिए मैंने जिसे की यहां पर पताया आप लोग को single bond में distance long होता है और यहां पर question पूछा है यह हटा देता हो question देखो दिया है the ch bond distance is longest in the ch bond distance long होगा जिसके अंदर carbon carbon single bond होगा तो single bond है हम लोग का third वाले में मतलब option c is a correct answer okay understand दिखो कितना simple था आपको यह जाना है यह तीन point carbon carbon single bond का distance long carbon carbon double bond का distance थोड़ा चोटा और triple bond का और भी चोटा okay interaction बढ़ जाता है इसके लिए उसका bond distance small हो जाता है चलो second question पर बढ़ते हैं तो second question बच्छो नोट करके ले लेना और पहिदा अलो पॉइंट नहीं किया रहेगा तो वीडियो पीछे करके चलो second question जो है the enolic form of acetone contain देखो इसका अगर आपको answer पता है तो आप comment कर सकते हो कितने sigma और कितने pi bond रहेंगे तो सबसे पहले आप inolic form draw करो और उसका answer निकालो नहीं तो मैं तो solve करने ही वाला हूँ आपके यह चलो फटा पट निकालो 10 second का time है और आप बताओ इसके अंदर कौनसा answer रहेगा आप बच्चों 10 second से ज्यादा हो गया है चलो आपको मैं इसका answer बताता हूँ तो इसका answer रहेगा पहला बला लेकिन उसके लिए मैं पहले solve करके दिखाऊंगा चलो question हटा दिया है solve कर तो पहले हम लोग क्या बनाते हैं असी टोन का structure का है CH3C double bond O CH3 इसका मैं को इनोलेट फॉर्म बनाना है इनोलेट मतलब इनोल रहेगा और अलकोहल रहेगा इन रहेगा मतलब double bond और अलकोहल तो रही आ रिंग्मिंट कर दो double bond यहां पे डाल दो और H को हिज़र स्व्ट कर दो क्या होज़ेगा CH2 double bond C single bond OH CH3 इसके अंदर count करो कितने sigma कितने 5 तो पहला answer है आपका मतलब यहां पे count करो 2 और 1 3 3 sigma यहां होगे 4 और यह 3 कितना हुआ 4 3 7 यह 8 और यहां पे hydrogen के साथ जो bond है वो 9 मतलब 9 sigma bond 9 sigma और पाइ कितना है सिर्फ यहां पे डब ओ यहां पे ही डबल पॉंड है और है क्या कहीं पे नहीं तो यहां पे 1 पाई और 9 sigma bond बन रहे हैं तो इसका जो correct answer रहेगा dirt is dirt is उन साम लोग का A वाला 9 sigma bond 1 और oxygen है तो उसके पर लोन पेर रहेगा मना two lone pair of electron okay so यह रहेगा हम लोग का answer A चलो यह question हटाता हूँ अब आएगा आपके लिए 8th question जो आपके लिए important है बहुत important है चलो देखो क्या दिया हो है अगर वो कर लिया तो यह आ जाएगा the number of sigma and pi bond in but one in three iron but one in three iron में इसके पाँ अपने पास है चार option five sigma five five sigma five five seven sigma three pi eight sigma two pi and six sigma four pi whatever it is का answer दो दस सेकेंड है आपके पास चलो आपने solve कर लिया रहेगा well and good अगर कर लिया है बहुत अच्छे comment करके बता देना तन लिया है मैंने ओके तो यहां पर आपका जो answer है का वो बताने के पहले आपको वहकर बता देता हो sigma मतलब single bond and pi मतलब double bond so h h single bond के अंदर 1 sigma bond double bond के अंदर 1 sigma और 1 pi and triple bond के अंदर हम लोग का 1 sigma और 2 pi इतना याद है बस हो गया तो यहां पर जो हम लोग का compound है वो हम लोग को बनाना है तो compound क्या है देखो बच्चो compound हम लोग के पास but one in three iron but one in three iron one in मतलब यहां पर double bond और third position पर क्या बोला हम लोग का triple bond yes now इसके अंदर hydrogen डाल दो CH2 CH C और यहां पर CH okay यह हो गया हम लोग का structure count करो कितने sigma कितने pi यह दो sigma तीसरा sigma चोथा sigma पाँच्वा sigma यहां पर छटा sigma और यहां पर hydrogen के साथ है यह कौंसा साथ sigma seven sigma bond कितने seven sigma bond pi bond count करो बच्चो तो यहां पर देखोगे तो एक यहां पर double bond है और एक यहां पर triple bond है double bond मतलब one pi bond और triple bond मतलब two pi bond तो total कितने pi bond three pi bond तो इसका जो answer है that is b वाला seven sigma and three pi bond यहां पर आप देख सकते हैं seven sigma and three pi bond understand देखो कितना easy questions है आपके लिए तो चलो बच्चो यह आपको अगर समझ गया रहेगा तो well and good नहीं तो sigma और pi के लिए मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है वह आप देख सकते हो sigma and pi वाला वहां पर आपको properly समझ जाएगा इसके पहले जो मैंने practice for preparation वाला question लिया था उसमें मैंने deep में explain किया हुआ है sigma and pi bond counting okay next question 9th question display देखो क्या दिया हुआ how many sigma sigma and pi bond are there in tetrasyno ethylene molecule अगर structure पता है well and good कर सकते हो तो आप लोग खुद यहां पे हम लोग का option में read करता हो और फिर मैं solve करूँगा भी टेंशन मत लेना हाल देखो क्या है 9 sigma 9 pi 9 sigma 7 pi 5 sigma 9 pi 5 sigma 7 pi फटब डिसका answer comment करो आपको अगर structure पता है तो नहीं तो मैं solve करूँगा बहुत easy question 10 second okay बच्चों तो solve करते हैं यह question अरे छोटा जा थोड़ा mobile hang हो गया है एक मैट okay तो question क्या है अब लोग का question है अब लोग का tetra syno ethylene tetra syno ethylene tetra syno मतलब 4 syno है और ethylene है पहले ethylene ट्रौब करो मतलब double bond c triple bond n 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 अब आप खुद find out कर सकते है मैंने structure दे दिया है फटा हुद find out करो इसका answer बताओ अब 5 second है आपके पास 5 second जल्दी okay so कर लिया रहेगा well and good देखो याप पे कितने sigma कितने पाए 1 sigma 2 sigma 3 sigma 4 sigma 5 sigma 6 sigma 7 sigma 8 sigma bond and यहाँ पे double bond के पास 1 sigma मतलब 9 sigma bond कितने हो गए 9 sigma bond और कितने pi bond देखो triple bond के पास 2 pi यहाँ पे 2 pi यहाँ पे 2 pi यहाँ पे 2 pi मतलब total कितने हो गए 8 और एक double bond खुद ही है मतलब 9 pi 9 sigma bond 9 pi 9 sigma bond जो आपका option है that is A is the correct answer okay चलो आप last question पे आते 10th question पे आज का और बहुत यह अच्छा question 10th वाला आपके लिए यह नहीं दिखा होगा तो इसका structure वीडियो पॉस करके पहले ही बना देना ओगे बच्चे ओ चलो next question पे चलो next question के 10th वाला the benzene molecule there are 9 pi bond and कितना बोल रहे 9 pi bond पहले ही बोल दी 3 pi bond and कितने sigma bond मतलब वही हो गया तो यहां पे दिया है पहला option 3 sigma bond होता है benzene में 6 sigma bond होता है या फिर 10 sigma bond होता है या फिर 12 sigma bond होता है पहले benzene का structure रहो करो और इसका answer मुझे कमेंट करो फटावर 10 second का time में आपके पास 10 second का time में आपके पास फटावर इसका answer बताओ ओके तो आपका यहां पे benzene का structure बन गया रहेगा और आप बताओ इसका answer क्या रहेगा मैं बनाता हो नहीं तो 10 second complete हो गया आपने कमेंट कर दिया रहेगा तो well and good तो देखो यह simple benzene का structure यहां पे आपको नहीं दिकरा होगा लेकिन यहां पे एक hydrogen होता है यहां पे भी एक hydrogen यहां भी यहां पे भी और यहां पे भी आप count करो कितने sigma कितने pi तो अगर आप इसका answer देखो कि अच्छो तो पहले भी बोल दिया है 3 pi bond मतलब यहां पे यहां पे और यहां पे आप देखो सिर्फ count करना है कितने sigma bond इसके अंदर present है तो देखो 1, 2, 3, 4, 5, 6 Now 7, 8, 9, 10, 11, 12 टोटल कितने 12 sigma bond से इसके अंदर और 3 pi bond से इसके अंदर कितने 9 pi and 3 pi और 12 sigma bond present है तो यह तो हम लोग का 10th question तर और यहां पे हम लोग C.A.T. 2012 का भी question हम लोग ने कि J.A.N.K. मतलब J.A.N.K. मतलब J.A.N.K. तो थैंक यह सो मच विच्छो वीडियो का लाइक कर दो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और J.A.N.E.T. के रिलेटेड वीडियो के लिए यह चैनल के साथ बने रहो और आपके पास जो भी question हैगा मुझे आप Instagram पे message कर सकते हो अभीनस सर या फिर chemistry अभी यह मेरा दो पेज है दोनों पे किसी पे भी आप message कर दो मैं उसके लिए आपके लिए question on demand lecture लूँगा ओके thank you so much